अजी हेलो सुडेंट्स, आज जा स्टैटिक्स दा आपान लेक्ट्टर करन जा रहे हैं, लेक्ट्टर नूमबर फिप्टीन. नमा चप्टर से चुरू करन जा रहे हैं, थर्ड चप्टर एक्ससाइज रिये करांगे, आज तो दासी फर्स्ट क्वेश्चन करांगे. उस तो पहला सीध तेहोरम संज देयां, वोदी चेडमेंट संज देयां, तेहोरम ओन इर्जाओड पार्ट्स, दा जबरिक सम, ऑफ दा जा र्जाओड पार्ट्स, आफ नंबर अफ को प्लेनर, कंकुरेंट फोर्सेज, इनि अगिवन डिरेक्शन, इस इकौल तो, दा रिजा आना समझियो बड़े हित्या आना समझियो स्पोस करो कोई force एदर एक्ट कर दिया स्पोस करो force पी यह ओए एंगल यह थीटा बना रही है एस X-axis देना आल एस X-axis देना आल ओएंगल थीटा बना रही है एद्यासी रिजॉट पाट किस दिके नहीं होने है एदर ली साइड आजए आजना पी साइन थीटा के लिए कि जे पी फोस एक्स देना थीटा एंगल बना रही आताफी को सीटा को कि जे यह यह थी लोंग लोग जोगे तो तो साइन आएगा क्योंके ए वाला एंगल हो एगा 90 माइनस थीटा वो होएगा P cos 90 minus theta तो होजएगा P of sin theta कि ज़िए एदर angle theta तो उदर angle 90 minus theta होएगा that's why कि ज़िए एसी x-axis दे long angle theta तो उदर cos लागा कि ज़िदर भी angle होए theta उदर सी cos लेना तो ज़िए ज़िदर नहीं angle ज़िदर 90 minus theta angle बढ़दा उदर आएगा sine एस चीदा जिए क्या रखना मैं साट कर रहे हैं, मैं भूआत सारी पौर्श एक्ट कर दिया है। नश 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 लाइट रिगण है, एंगल भी पता होंotherap है। तो जेन हैं सारिया दा, आसी जन्य मी ए फोर्स्स भाण पाद लगिये, उन्हा सारियां दा साम करिये ओके, उन्हा एकुल के दे होएगा, तना दार जन्केड फाइंड कर लो उन्हा दे जॉड पाद दे एकुल होएगा मैं फिर रिपीट कर रहे हैं, सब मान लो, साधे कोल बहुत सारी हैं फोर्सेज है, चलो पहले आपना दो फोर्सेज भी गाल करेगे, ये थियोर्म की कह रही है, स्पोस करो मेरे कोल दो फोर्सेज है, एक फोर्सेज है मेरे कोल पी, एक फोर्सेज है मेरे कोल क्यों, दो फोर्स आते हैं इंगल आफा बंदा पया गेह यह असी पर्बह लाँ गे इन्य आते हैं स्य्लिइंद कॉरं येदा मिला लोगें पर्ट कारी भिद्यर्ड ओक ये इदे रहिए गाहिजक पर्टॉ पर्स साथूर्प कर दोके कर दिया होना थी घरए स्वाइंटैंग करई गाल जब रिस ब्सक्राइब्सही पीते क्यएव दे रिजॉट पार्ट दे सम दे इकुल वएगा क्यांदा meaning एह उया जाहे इना ओर्वॉसजड ऑव कर लेके उना दा सम कर लो जाहे तुसी जड़ा रिजॉटन्ट या फोर्सजड़ दा उदे रिजॉट्वर्वड़ पार्व कर लो चाहे ता तुसी की करो resort part कर लो forces दे उना दा कर लो sum तामी answer हो नहीं आएगा तो चाहे तुसी की करो जो इना पी दे क्योदा resultant या चाहे resultant दे resort part find कर लो answer same आएगा ये एथियोर्म कह रही है अमीद करना कि ताम उसम चाही की होएगी कि कह रही है statement जिन्यावी forces दे wrong आपर्सला अड़ी आवी एक शाहे दौ ers जिन्यावी or advisors थे турण में उल भूष कर लो तो नदे कर लो Algebraic Samang ago कि दे को लाएगा जिन्यावी forces दे ये इनृर्दा दे resultant दे ब्रबर आएगा ये ये थियोर्म कह रही है तिनमों से बहुत जूज करांगे इस चप्टर दे अंदर तो पहला हूड़ा सी स्टेट्मेंट पढ़ जा रहे हैं फर्स्ट क्वेशन दी फर्स्ट क्वेशन दे दो पार्ट है वोदा फ़स्ट पार्ट फ़स्ट पार्ट उन्हों बड़े त्यान न समझी यो फ़स्ट पार्ट वन ट्वन्ट हर एक पेरदे विचे अंगल 1ट वनट वन्ट वन्ट या ओकई जेता सवन्ट बिश्ट क्या हूं था कि ए इतने फोर्स एकलिब्रियम चे फिर असी लेमी थिरम मा लादेनी सी होनशी क्योंकि एकलिब्रियम में पता है जा नहीं इस करके वो असी लेमी थिरम नहीं लावाँगे तो साथे को फोर्स के स्रीके अपनानियां बड़ेते आना समझोगे एक फोर्स एदर लेलो एक फोर्स स्पोर्स करो में अट वैलो पी इस साइड ते लेली एक में एस साइड ते लेलेना फोर्स एस साइड ते में लेलेना नाइन पी एदे में एक फोर्स आड़ले साइट अहें आज स्का करना साथ ति ति तिना फॉर्स दा अर्जेल टेंट फैंड करना ति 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 Sun चुछ्छ बंगी तिना फॉर्स अर्जवाट पच भागे श्वार्ड थैशन आना थे आउसर सेम आणगी और थे तिसी कुंसेप्ट जूर्ड करांगे हांजी तमै की करना जडि एट वैलोप दा line of action, force the, इन्नों मैं x-axis force कर ले ना, इन्नों मैं कहला है, x-axis, इन्नों मैं x-axis ले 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 ना, यदoples जड़ Ihnen perpendicular इं disse line आएगी, यदि य maple वही वाली y-axis ले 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 लेव छोग करो, ता मि ठीक है, छोग नहीं करना का, ताम ही ठीक है ठीक है यह जड़ा लाइन ओफ एक्षन यह एक्स एक्सेज जड़े प्रपेर्डिकुलर एक लाइन होसी की कमांगे वाई एक्सेज इधा प्राहून सुलूशन फाइंड करांगे तकी लिखिए टेक टेक एक्स एक्सेज ओलाउंग फॉर्स ट्वैलोव पी जिद्धर ट्वैलोव पी फॉर्स दा लाइन ओफ एक्षनल और साइड दे असी एक्सेज लामां गे एंड य एक्सेज परपेंडिकुलर टू एट तो य एक्सेज दे पर्पेंडी को लोग अगा तो बढ़ी त्याना समझ जो सो फोर्सेज किड़ी किड़ी हैं फोर्सेज साहँ को एक टवैलोपी, देन एक 9P एक किया साहँ को लो 4P एक एक एक्त कर्दीं परियां, एस प्यांट एक्त कर्दींग अ नहीं। चिंकर में अगल में के नहीं परना रही हैं, आनब मेंके अंगऑ ठेमॉ ni स्वालिक उपड़ ही, 2012 परस रांगल बना रही है, जीरोन डिग्री है, कि 9p किने और पना इंगल पना रही है 4P किने पना इंगल आ सा खा новых स eternal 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 एंगल हो गया 240 डिग्री के दना एंगल बन्दे पाया with x axis, ठीक है जी एंगल बन्दा प्या x axis दे 4 अमीद कारथा तरब समझागी होए कि मैं फेर पीड़ कारथा तरबैल पी 0 एंगल बना रही है, 9p जड़ी force या o 120 एंगल बना दी पी x axis दे 4, जड़ी फोर्थी फोर्स या वो एंगल बढ़न दी पही है एकसे देना आल 120 प्लस 120 तूफोर्टी हां जी इदे असी इक स्पोस कर लें ने लेट आर भी रिजल्टेंट मन लो के दा आर रिजल्टेंट आएगा तिअ मेlläकिंग एंगल एंगल की नहां उह पार पहां उवी सपोस कर लें के अंगल थीटा इट वी एक सित वीश्ड़ेंट इकस इस डीकर गांगे ख़स Jeez isold part along, पहला प्राम अजगे para along x-axis, तो की सी थीोरम सादी result part दे थी, एक में अपंपर we sum करांगे result part of forces, दुजी साइड तेí अपंपर ni लिखांगे result part. resultant की थी ही साधे को अपं अर्ड स्पोस किता हुआ, ठीक है अंगा जी, आर्ड स्पोस किता हुआ, जिए मेरे कुल x-axis है, ए बाइक को आख़ करो, r या जो थीट अंगर मना रहे तो उदर जोट पाथा आएगा, r of cosθ थीटा, ए तुसी सम देना, हाँ जे, होनो, ten forces है मेरे कुल, 12P किन अंगर मना दी पई, x-axis देना, 12P cos 0 अंगर मना दी पई, प्लास 9P 9P cos of 120 प्लास तीसरी force या 4P वे एंगल के नापणा दी पर एकसे देनाल 240 दिग्री ठीक है जी एक बन यसी ले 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 जल्टेंड तर जोल्ड पार्ट तो जी साइड दे में को तेन फोर्स थी फोर्स थी मेरे को उना धिर जोड़ पट ले लॉंग एकसे जी एकसे लॉंग लेने सारे देनाल कॉस ही यंदा ही तनु पता चल गया हूं तक मैं समझा चुके हैं तानु क्योंकि एकसे देनाल लेंगर बन दे पाया यह दिना जीरो एदिना बंट वंट यह दिना कॉस 180 कॉस 180 माइनस 60 ठीक्या जी ति कॉस 180 माइनस 60 के ना हूं दा अविता न पता होएगा माइनस कॉस ओफ 60 होएगा सो माइनस 1 बैटू अंसर आजेगा एदा ही कॉस 240 दी वेलू जी फाइंड कर नहीं है ओ कि नी होएगी विच इस इक्वल टू इत्या आजेगा प्लास 60 यह थर्ड क्वार्टन ची भी कॉस नेक्टे होंदा सो यह आज्या गा माइनस ओफ कॉस 60 यह भी आगी माइनस 1 by 2 so plus 9P minus 1 by 2 plus 4P into minus 1 by 2 तो जी अपना 2 ले ले लेगे LCM यह थे आजेगा 24P minus 9P आजेगा तो minus 4P आजेगा इन्हों फिर आसी फर्द simplify कर लेगे 2 LCM यह 9, 4 होगे 13 बागी रहागे 11 ठीक हाजी 11 over 2P यह आजेगा इन्हों फिर आजेगा ठीक हाजी 9, 4 होगे 13 तो चोविया जो तो उसे 13 minus करोगे इन्हों फिर आजेगा जाणगे 11 11 by 2P यह सादेगा आजेगा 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 आर कॉस्स थीटा दी वैल्यू इन्हों उसे हुन बाद वैच्जूस करांगे क्योंकि आसे दो चेजा फाइंड करनी हां एक और भी फाइंड करना एक ठीटा भी फाइंड करनी हां दो एक्वेशन आणगे जित्वों उसे यह फाइंड कर लांगे और मिन्हों लग रहा कि तम समझ भी आगी है इन्हों मैं राफी करदा इदी हुना आपनों जरूर्त नहीं और आसे इद्धे बिल्कुल रिजॉल्ड पार्ट आलोंग वाई एक्स भी लाँगे आजे साइन आणा बाकी सारे से हैं 12 साइन जीरो नाइन पी साइन किना सी 120 पलास फोर पी साइन 240 ठीक है जी जो अपनों भाई एक्स भी लाँग लाँग होगे वो दो जित्वे कॉस यह साइन आएगा साइन जीरो किना होंदा जीरो जीरो हो गया नाइन पी यह भी तुसी साइड ते वेल्यू कल्कुलेट कर साक दें हैं साइन 120 मींज साइन 180 माइनस 60 वो होजेगा साइन ओफ 60 कहनदा मीनिंग अंडरूट 3 बाए 2 क्योंकि सेकंड क्वाटन चाइन पास्टर होंदा एदे तुसी साइन 240 दी वेल्यू क्योल्कुलेट करोगे वो आजेगी माइनस साइन 60 क्योंकि यह थर्ड क्वाटन चाइन आना तो आजेगी माइनस अंडरूट 3 बाए 2 वेल्यू पुट गरो इथे आजेगी अंडरूट 3 बाए 2 फिर 2 तुसी जे यह सीम लेलो, एधिया अंसर आजेगा 9, under root 3 by 2 common ही करलो, under root 3 by 2p common वेच्चा आजेगा 9 minus 4, केंदा मेनिक 5, under root 3 by 2p, यह आगी साधे कोल r sin theta di value, ओके, एधा नमबर second, एधा नमबर first, एधा नमबर हो गया, first, और इना तो आसे square and add करके, बड़े easily value find करलांगे r di, तो divide करके find करलांगे 10 di, so बहुत easy ही है, जेक्टी आजेगा साधे को ल, हाँ जे, divide, पहले square and add करो, square and adding, first and second, देखो, इधार r cos theta, तकी आजेगा मेरे खोल, r cos theta, स्केरिंग करोगे, स्केर आजेगा, एधा ही r square, sin square theta, left hand side दी स्केरिंग कीती, यह आजेगा, 11 by 2p, 11 by 2p square, plus 5 and root 3 by 2p square, r square common, sin square theta plus cos square theta, 1, स्केर आजेगा, r square, हाँ जी, 120, 1p square, plus 55, 75, p square, तो 4 आजेगा, LC हाँ, यह स्केता डेकॉल calculation हो जेगी, p square भी common आजेगा, तो तो डेकॉल आजेगा, 5, तो 6 हो गए, इते, 9 हो गए, तो 196, over 4p square हो गया, so r the value आजेगी तो डेकॉल, नीचे 2 तो तो पर, p, 14, ठीक हाँ, 14 by 2p, जाए थे cancel भी कर सागदे सी तुसी, तो आगी तो डेकॉल, 7p, so, resultant मिनों मिल गया, 7p, resultant के ना मिल गया, 7p, angle भी find करना, उदेल ही divide कर दो, divide 2 by 1st, divide 2 by 1st, जाए डवाइड करोंगे, की आएगा, इते, r sin theta, over r cos theta, 5, under root 3, over 2p, उदर आगया, 11 by 2p, तो से देशे होगे, 2 भी cancel हो जाने, p भी cancel हो जाने है, तो बाकी आंसर आगया, साढ़े कोल, 10 theta, 5, over 11, under root 3, जाए ठीटा लिखना, तो आजाएगा, 10 inverse, 5 over 11, under root 3, जाए एगल भी आगया, सो रजल्टाट के नहाँ मिल गया, सो रजल्टाट इस 7p, and making angle 10 inverse, 5 over 11, under root 3, with the line of action, of force 12p, क्योंकि with x-axis एगल, theta सी with x-axis was कीता, x-axis केते सी गर 12p, जड़ी force है, 1st force होते सी, एक बढ़े ते आना देख लो, बहुत ही simple chapter आए, बहुत ही easy है, parallel forces वो इस तो भी easy है, बहुत simple है, so, बहुत ही जा रहे हैं, next question, हांज ए रही जी, साथी, आज दी, next statement, question no. 2nd, ABCD is a scale, and O is point dividing BC in ratio 3 is to 1, find the resultant of forces 12, 5, 9 kg, acting along AB, 5 acting along AB, 5 along AO, and 9 along AD, तो एसी इना दर जर्ट and find करना, okay, देखो की है statement, साथे को लो एक square है, okay, साथे को लो की है, एक square, वोदा नाम है, A, B, C, and D, ये की है साथे को square, होड के लिए के, आज जडी साइड है, B, C, ये ते सी एक point, एदा लेना, एक point O लेना, जड़ा BC नू, तेने एक दी ratio डवाइड करे, तेने है सेक बने रहा जान, जब तेने है सेक डवाइड कर लिगे, तेने है सेक बने रहा जान, ये तेकते हो point होएगा, इदर तेने है से रहागे, ठीका जी, आथरी, तेने है से रहागे, इदर एदर बन रहागे, जब टोटल, फोर पार्ट्स होड, तेने है सेक बने, एक हैसा, एक साइड पर रहा जागे, एक साइड पर रहा जागे, आप नो इसे एक साइड पर रहा है, क्योंकि स्केर दे सारे एंगल 90 डिग्री हों दे या, ये हो जागी फिर ये एक से दे जागे, जब आपान देखिए, इते समना एंगल पता होने चाहे दिया, फोर्स का निए बना दिया, ट्वेलबर क्योंकि एक सेड दे उपर रहा है, इस करके बनाएंगी जीरो, फाइब केजी पारे समना पता नहीं, ये ऐसी स्पोज कर लेणा, कि ए एंगल पना दिया, अलफा, अलफा स्पोज कर लाँगे, कि ए एंगल पना रहा है, अलफा, नाइन केजी एंगल पना रहा है, नाइन टी डिग्री, ठीक है जी अलफा सी, स्पोज कर लेआ, अलफा, ओके, होना, सुलूशन, लेटर, A, B, C, D, B, आसुकेर, उधी साइड ना तुसे स्पोज कर लो, 4A, 4A ताल रही है, क्योंकि तेन है सेक साइड थे है, फिर 3A इदर लेलांगे, ए वाली जड़ी लेंद थे है, इतो राक, 3A होगी, फिर जड़ी A वाली इनी लेंद थे है, A वाली, यह होगी A, एनना पोर्शन 3A, एनना A, टॉटल होगी 4A, A भी 4A, A भी 4A, क्योंकि स्केर रहा, तो स्केर थे हैं साइड थे हैं सेम हों दिगा, ओके, A वाली साइड है साड़े कोल, 4A, ओके, इते की कम करना पेना, उमें इते साइड थे कर देना, ता जो ता नूँ चंगी तरह समझा, जो आजब है साइड थे करना पा वेच्ची कर देना है, ओन एबी करना साड़े कोल, 4A, ओके, ओपा पॉइंट यह साब ना लिया, के साड़े कोल, जड़ा, बी यो पॉइंट थे हैं, ओके ना होँँआ, 3A, ते जड़ा, OC पॉइंट थे हैं, 05A, ऑन जैसे पाइथा गॉर्स, ठीवरा मॉला दिया, एपम इत्मी साइड 3 एप नान जड़ी साइड 4 भाउर, वह यह जड़ी फॉर्स एप हैं, इस गलकरीगी लेंध उह लेंथ 4 एप यह लेंथ 3 ऊछे आछिए मेंद दिया, वो ऐसी length find कर नहीं है So, पाइथा गोर स्थियोर मला देओ A O square A O square is equal to की आएगा की आजेगा हो 4 A square plus 3 A square इनों simplify करो 16 A square, 9 A square 25 A square So, A O the value आगी साड़े को 5 A और सामों मिल गया कि आज आज आवल जड़ी length है A 5 A A 4 A, A 3 A होएगी A A होएगी A होएगी फिर 5 A A 5 A है इन में एंगल अलफा स्कोस कीता कि तुस्सी तो ना साइन अलफा भी लेक साग दें साइन अलफा साइन अलफा की होंदा परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेनियूज वाज़ेगा 3 A over 5 A कहन दा मेनिंग 3 by 5 जो मैं लिखना होएगी कौस अलफा कौस अलफा के नायका होंदा बेस ओवर हाइपोटेनियूज बेस 4 A 12 ना लेख लिए हो ता 4 से साइड लिखनी यसी किनिया 4 A over 5 4 A over 5 इन अदिस अनु ज़रूरत पहनी है क्योंकि सानु एग्जेक्ट अंगर नहीं पता जो अंगर नहीं पता जो उसी रिजॉर्ट पढ़ लेने हैं वो साइन अलफा को और साफा सी पहले त्यार कर लें एक चीज होण आप लिखांगे forces केड़ केड़ी है साड़ी है forces है त्वेलव केजी है त्वेलव केजी देन गिवन है त्वाइव केजी देन 9 केजी मेकिंग एंगल एक अपा लाइन लेक्सा दे सी किते भी लेहलो चाहे इथे किते लेहलो टेक AB as X-axis and AD as Y-axis AB नो एक्सेस मार लेया त्वेलव नाइन केजी मेकिंग एंगल के नहीं के एंगल बना रहिया एक बना रहिया, जिरो डिग्री एंगल एंगब, एम बना रहिया, नाइन के एंटी डिग्री एंगल के देना आल, विद X-axis, X-axis दे ना, यैसी, फोर्स्सी दे अंगल लेहते एक बना रहिया, टेटे ओ letter RB resultant जो ऐसे, फाइंद करना making angle मान लो थीटा टेकिंग रिजॉर्ड पार्ट टेकिंग रिजॉर्ड पार्ट लोंग एक्स एक्सिल पहले ले लो ओकी आजेगा आर कॉस थीटा ओके ट्वेल बना रहा जीरो ट्वेल कॉस जीरो पलास फाइव के ना बना रहा अलफा ओके ना बना रहा कॉस नाइन थी सिंप्लीफाई यह होगा ट्वेलब कॉस अलफा दी वेलिए उसी कल्कुलेट का चुके हैं फोर ओवर फाईव फोर ओवर फाईव फ्रॉम दिस स्टेप कॉस नाइन थी जीरो सो एफाईव दे कैंसल होगे बाराँ चार सोला आगे सो आर कॉस थीटा दी वैलिव मिलगी सिंप्स्टीन इदे ही यह सी करांगे टेकिंग रिजॉर्ट पार्ट अलॉंग वाई एक्सेज उगी आजेगा ओदे वेचे साइन आना आर साइन थीटा सारे आदेना आला हों साइन आएगा टे वैलो साइन जीरो 5 साइन अलफा 9 साइन 90 एग जीरो होगे आ साइन अलफा दी वैल्य पुट करो 3 ओवर 5 9 5 दी कैंसल होगे so 3 plus 9 that is 12 और r sin theta आगया 12 r cos theta आगया 16 इनना नो square and add कर दियो square and add करो गे तिदर r square आजेगा इदर आजेगा 16 square ये आजेगा 12 square इनों simplify कर सक दिया तिदर आजेगा answer ठीक है जी इथे तुसी होने इथे आजेगा r easily calculate कर सक दिया 16, 6, 99 9, 16, 9, 52 56, 144 इन व्याड़ कर लो 10, 5, 49, 10, 2, 3, 4 लो जी r square आजेगा 20 kg r होएगा 20 kg ये तिसी divide कर दोगे divide करोगे r sin theta और r cos theta तो आजेगा 12 over 16 16 चार तिये 12 ति चार चोके 16 तो आजेगी theta दी value 10 inverse 3 by 4 so resultant is 20 kg making angle 10 inverse 3 by 4 so ये ही साथा answer ये और असी कर जा रहे है next question अपने अगले लेक्चेज करांगे क्योंके टाइम थोड़ा है मैं जल्द बाजी करूंगा समझांदी so असी next lecture बाक्की questions करांदी question करांगे हो तुसी वीडियोनों लाइक भी कर दो मैंनों पता ताड़ चो बहुत सारे स्टूड़न ने लाइक नहीं कीता चैनल सस्क्राइब कर तो बिनन देख दे पहे हैं so request ही हा के तुसी चैनलनों सस्क्राइब भी कर दो ते नाल दी नाल पाक्की श्टूड़न चेर भी कर दो किसे उन्हों पीडियाफ चाहिए होन गी हां ता मिनों तस्यो मैं पीडियाफ भी प्रवाइड आप सारदा handwritten notes तो उन्हों प्रवाइड आप सारदा तुसी उन्हों आंदे printer निकाल सारदे हैं thank you